Hello friends, welcome back to my channel. और मेरे सामने खड़ी है tata intra V fifty. V fifty के जो लुक है आपको वी थर्टी से मिलता जुलता मिल जाता है, चाहे आप इसे सामने से देखो, साइड से देखो या फिर पीछे से देखो या इसकी इनसाइड लुक को देखो, आपको वी थर्टी जैसा ही इसमें लुक देखने को मिल जाता है। दोस्तों बिना देरी किए मैं आप लोगों को इस video में वी फिफ्टी की पूरी जानकारी देने वाला हूं, तो video को अंत तक जरूर देखें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, video को लाइक कर दें, शेयर कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों बात करें इस वाहन के लेंथ की, तो इस वाहन में आपको सैंतालीस सौ चौंतीस एम एम लगभग 9.8 फीट की लेंथ मिल जाती है। सोलह सौ चौरानवे एम एम की इसमें आपको विड्थ मिल जाती है और 2008 एम एम की इसमें आपको हाइट देखने को मिल जाएगी। दोस्तों इस वाहन में आपको एक सौ अट्ठासी एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाती है। इस वाहन में 80 के एम पी एच की टॉप स्पीड देखने को मिल जाएगी। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर आप सामने देख पा रहे हैं एक बड़ा सा विंडशील्ड, जिससे ड्राइवर को एक अच्छी विजिबिलिटी मिल जाती है। उसके ऊपर में आपको दो वाइपर देखने को मिल जाते हैं जिसमें वाशर दिया हुआ है। नीचे की तरफ आपको intra pickup और वी फिफ्टी की थ्री डी क्रोम में बेजिंग मिल जाती है। उसके नीचे आपको एक क्रोम की फिनिशिंग मिल जाती है। बीच में आपको टाटा का लोगो मिल जाता है। दोनों तरफ आपको हेडलाइट हेलोजन में देखने को मिल जाता है। नीचे की तरफ आपको नंबर प्लेट मिल जाता है। उसके नीचे आपको रेडिएटर ग्रिल देखने को मिल जाती है। उसके दोनों तरफ आपको फॉग लैम्प के लिए जगह मिल जाती है। बात करें इसके साइड लुक की, तो यहाँ आप साइड लुक को देख सकते हैं। ऊपर की तरफ आपको ब्लैक कलर में ओ आर वी एम देखने को मिल जाता है। गाड़ी की खूबियों को बताने के लिए यहाँ पर फीचर वगैरह को स्टिकर की तरह लगाया गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यहाँ पर आपको ब्लैक कलर में डोर हैंडल देखने को मिल जाता है। नीचे की तरफ यहाँ पर आपको टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। इस वाहन के फ्रंट में आपको यहाँ पर अपोलो के टायर देखने को मिल जाते हैं। टायर साइज की बात करें तो इसमें आपको दो सौ पंद्रह बटे पचहत्तर पंद्रह इंच के टायर देखने को मिल जाएंगे। इस वाहन के फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाता है और इस वाहन के फ्रंट में आपको parabolic leaf spring two leaf type के सस्पेंशन देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाता है इस वाहन का एयर इनटेक पाइप। यहाँ पर आपको डाले में हुक देखने को मिल जाता है, जिसमें आप रस्सी बांधकर अपने सामान को अच्छी तरह से कैरी कर सकते हो। यहाँ रियर में आपको अपोलो के ही टायर देखने को मिल जाते हैं। टायर साइज की बात करें तो आपको वही पंद्रह, दो सौ पंद्रह बटे पचहत्तर पंद्रह इंच के ही टायर देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों इस वाहन में आपको ट्यूब वाले टायर मिलते हैं, ट्यूबलेस टायर नहीं मिलते। रियर में आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाता है और इसके रियर में आपको multi leaf semi elliptical two stage leaf spring ten leaves type के सस्पेंशन देखने को मिल जाएंगे। चलिए दोस्तों इस वाहन के रियर लुक को भी देख लेते हैं। यहाँ पर आपको डाले को खोलने के लिए एक हैंडल मिल जाता है।
बात करें इस वाहन के पेलोड कैपेसिटी की तो इसमें आपको 1500 केजी का पेलोड वाला डाला देखने को मिल जाता है। रियर से देखने पर आपको यह वाहन कुछ इस तरह की दिखती है। यहाँ पर आपको ऊपर में intra pickup की थ्री डी क्रोम में बेजिंग मिल जाती है, उसके बगल में आपको टाटा का बेजिंग मिल जाता है, नीचे आपको रेड कलर की रिफ्लेक्टर की पट्टी मिल जाती है। यहाँ पर आपको एक पार्किंग सेंसर और टेल लाइट और टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको दूसरा पार्किंग सेंसर और नीचे की तरफ आपको स्पेयर व्हील देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर दोस्तों आपको एक तीसरा पार्किंग सेंसर मिल जाता है, उसके नीचे भी आपको टेल लाइट और टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं। साथ ही उसके नीचे आपको नंबर प्लेट देखने को मिल जाता है। दोस्तों इस वाहन में आपको एक्साइड की बैटरी देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको कूलेंट देखने को मिल जाता है। बात करें इसके इंजन की तो इस वाहन में आपको चौदह सौ छियानवे सीसी का four cylinder D I B S six diesel engine मिल जाता है फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ, जो मैक्सिमम पावर जनरेट करता है सेवेंटी नाइन एच पी की चार हज़ार आर पी एम पर और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है दो सौ बीस न्यूटन मीटर का सत्रह सौ पचास से दो हज़ार आर पी एम पर। intra v50 में आपको 35 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाता है और माइलेज की बात करें तो 17 से 22 के एम पी एल की इसमें आपको माइलेज देखने को मिल जाती है। साथ ही इसमें आपको 2600 एम एम की व्हील बेस देखने को मिल जाएगी। चलिए दोस्तों चलते हैं इस वाहन के अंदर और देखते हैं इसकी इनसाइड लुक को। इनसाइड में हमें क्या-क्या देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको एक फुटरेस्ट मिल जाता है जिसमें आप पैर रखकर इसकी स्टीयरिंग पर बैठ सकते हो। यहाँ ऊपर की तरफ भी आपको एक ग्रिप हैंडल मिल जाता है। इसकी डोर में आपको यहाँ पर डोर लॉक हैंडल देखने को मिल जाता है। साथ ही नीचे की तरफ आपको शीशा ऊपर करने के लिए लीवर मिल जाता है। नीचे की तरफ आपको एक बॉटल होल्डर देखने को मिल जाता है। चलिए दोस्तों चलते हैं वाहन के अंदर। इस वाहन में आपको कुछ इस तरह की लुक के साथ पावर स्टीयरिंग देखने को मिल जाता है। आपको कोई लेदर वगैरह नहीं मिलती। चलिए मैं हार्न को चेकआउट करा देता हूँ। यहाँ पर आपको टाटा का लोगो देखने को मिल जाता है। इस वाहन में आपको कुछ इस तरह की की देखने को मिल जाती है। चलिए दोस्तों इसकी इग्निशन को ऑन कर कर मैं आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको मिल जाता है फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। देखने में काफ़ी स्टाइलिश लुक की लग रही है। इसमें आपको शो होता है speedometer, trip meter, engine malfunction की वार्निंग, लो फ्यूल की वार्निंग, डिजिटल क्लॉक और ज़रूरत की सभी चीज़ें यहाँ पर आपको शो होती हैं। यहाँ पर आपको एक मोड का बटन मिल जाता है जिससे आप इसकी ट्रिप वगैरह को सेट कर सकते हो।
यहाँ पर आपको हेडलाइट के कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको हेडलाइट को एडजस्ट करने के लिए स्विच मिल जाता है। उसके बगल में आपको इको मोड का स्विच मिल जाता है। यहाँ पर आपको कार्बन क्लियर का स्विच मिल जाता है। नीचे की तरफ आपको एक्सीलेटर, क्लच और ब्रेक का लीवर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको वाइपर के कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको म्यूजिक सिस्टम नहीं मिलता, ना ही आपको यहाँ पर एसी मिलता है। एसी ऑप्शनल है, आप चाहें तो एसी वाला वेरिएंट ले सकते हैं। यहाँ पर आप आफ्टर मार्केट भी म्यूजिक सिस्टम इंस्टॉल करवा सकते हैं। यहाँ पर आपको यूएसबी का पोर्ट मिल जाता है, जिससे आप अपने मोबाइल वगैरह को चार्जिंग कर सकते हैं। यहाँ पर आपको फाइव स्पीड गियर मिल जाता है। यहाँ पर आपको हैंड ब्रेक देखने को मिल जाता है। चलिए दोस्तों, इसकी ग्लव बॉक्स को मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का ग्लव बॉक्स देखने को मिल जाता है, जिसमें आप अपने ज़रूरी दस्तावेज को रख सकते हैं। यहाँ पैसेंजर की तरफ ऊपर साइड आपको ग्रिप हैंडल देखने को मिल जाता है। साथ ही आपको यहाँ पर डोर में वही सब फीचर देखने को मिल जाते हैं। ऊपर आपको सनवाइज़र देखने को नहीं मिलता। इस वाहन में आपको एक कंफर्टेबल सीट मिल जाती है। ऊपर की तरफ आपको फिक्स टाइप के हेडरेस्ट देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पीछे की तरफ आपको एक विंडो मिल जाता है, जिससे आप अपने कार्गो एरिया पर नज़र रख सकते हैं। यहाँ पर आपको एक हेलोजन में रूफ लाइट देखने को मिल जाती है। नीचे आपको आईआरवीएम मिल जाता है। यहाँ पर आपको सनवाइज़र मिल जाता है, जिसमें आपको कोई वेंटी मिरर वगैरह नहीं दी गई है। चलिए दोस्तों, इस गाड़ी को मैं थोड़ा चला कर देख लेता हूँ। करते हैं इसकी इंजन को स्टार्ट और देखते हैं इसकी परफॉर्मेंस। यहाँ से आप इसकी गियर को लगा सकते हो। मैं बस थोड़ा सा आगे पीछे बस करूँगा इसको। चलिए बंद कर देते हैं इसकी इंजन को। वैसे चलाने में तो काफ़ी अच्छी लग रही है यह गाड़ी। ज़्यादा लंबी दूरी तो नहीं चलाया हूँ, चलाया तो थोड़ा सा ही हूँ, पर कहीं से ये भी नहीं लगा कि ये कोई कॉमर्शियल वाहन है। दोस्तों, दावे के साथ मैं इतना तो ज़रूर कह सकता हूँ कि इसमें भी आपको कार की तरह लंबी दूरी चलाने पर भी थकान महसूस नहीं होगी। अगर आप इस intra v50 को ख़रीदना चाहते हैं तो आप संपर्क कर सकते हैं jaika motors raipur road mahasamund में, जहां आपको इसकी एक showroom price आठ लाख सड़सठ हज़ार एक सौ अड़सठ रुपये और ऑन रोड प्राइस दस लाख पाँच हज़ार छः सौ सात रुपये में मिल जाएगी। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद, जय भारत।